नमस्कार दोस्तों, Learn with Loads के एक नई एपिसोड में आप सभी का स्वाज़त है और आज हम सिखेंगे कि किस तरह से आप अपने मोबाइल से यह मेरा मोबाइल है, मोबाइल से आप किस तरह से अपना e-ticket और i-ticket का PNA status जान सकते हैं, तो मोबाइल से आपको PNA status जानने के लिए सिंपल सा एक message भेजना है, आपका PNA number होता है, यह मेरा PNA number है 245911725, ठीक है, अगर मैं इस ticket का PNA status जानना चाहता हूं, तो मुझे अपने मोबाइल के message box में जाके आपको मोबाइल दिखा देता हूं, यह मोबाइल जो है, वो आपको view नहीं कर पाएंगे, लेकिन उसमें मैं बिना कोई space के, बिना कोई comma, और बिना कुछ word type किये, just all digits जो है, इसके मैंने, वो type कर दिये है, 245911725, और इसको मेरे को message कर देना है, 139, rail inquiry, एक number है, 139 पे मेरे को send कर देना है SMS, कि के मैं SMS को send कर देता हूं, यह message चला गया, और कुछ ही शणों में, आपको एक या दो मिनट में, आपको वहाँ से इसका status inquiry आ जाएगा, देखिए, मेरे इसके उपर, इसका status आ गया है, यह विगाने दादर सूपरफार्स एक्स्प्रेस है, और इसका passenger one का current status, वेटिंग लिस्ट 14A, chart is not prepared, scheduled departure time 18-20 hours, तो इस दरह से जान सकते हैं, तो धन्यवाद दोस्तों यह tutorial देखने के लिए, अगर आपको tutorial अच्छा लगा, तो आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं, इसी तरह के, जो simple topics के लिए, और अगर आप accounting से related, income tax से related, service tax से related, किसी तरह की tutorials के लिए, हमारे चैनल को देखना चाते हैं, तो हमें subscribe करिए और इन subject से related, अगर आपको कोई queries हैं, या CA किसे level से related, IPC से related, या किसी भी तरह की आपको कोई query है, तो आप हमें, मारे Facebook page पोस्ट कर सकते हैं, जो भी है, www.facebook.com.slash.learnedododaj, और अगर आप हमें से e-filing of kdiasetan सीखना चाते हैं, तो आप हमें अपनी queries पोस्ट कर सकते हैं, www. www.facebook.com.slash.learnedodaj, तो अगली बार, फिर एक नहीं subject के साथ में, मैं सुमित लोड़ा हाज रहूंगा, आप सभी के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुरूद, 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 शु